India TV YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
ग्यारह अगस्त को Rajya Sabha में हंगामे का वीडियो सामने आने के बाद जैसे ही विरोधी दलों की किरकिरी हुई, उन्होंने वीडियो पर ही सवाल उठाने शुरू कर दिए। कांग्रेस ने इस बात पर शक जताया कि वीडियो के साथ छेड़छाड़ हो सकती है। कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा, सरकार के द्वारा जारी किए गए वीडियो में कोई भी छेड़छाड़ हो सकती है। हालांकि जो वीडियो सामने आया उससे कई सवाल और जवाब के जवाब और साथ में उनके सबूत भी मिल गए। हंगामे पर सरकार और विपक्ष की बयानबाजी के बीच सदन के भीतर जो कुछ हुआ वो बेहद शर्मनाक था और लोकतंत्र के लिए खतरनाक भी। उस घटना की सबूतों वाली सच्चाई इस रिपोर्ट में देखिए।
आजादी के पचहत्तरवें साल में प्रवेश करते वक्त भारत का लोकतंत्र इन तस्वीरों के साथ शर्मिंदा हो गया। राजनीतिक आकांक्षाओं की चट्टानों पर चढ़कर अपने स्वार्थ के लिए लोकतंत्र के इस मंदिर को दूषित करने की इन कोशिशों से देश मायूस हो गया। यह तस्वीर उस जगह से आई जहां भारत के भाग्य विधाता बैठते हैं, जहां एक अरब पच्चीस करोड़ से ज्यादा लोगों के भविष्य की तस्वीर तय होती है। इन चारों तस्वीरों में आपको तकरीबन एक ही तरह के लोग नजर आ रहे होंगे, लेकिन अगर बारीकी से देखेंगे तो आपको एक गहरी साजिश समझ आ जाएगी। आपको दिख जाएगा कि कैसे पूरी प्लानिंग के साथ Rajya Sabha में इस हंगामे और धक्का मुक्की को अंजाम दिया गया। बुधवार शाम छह बजकर दो मिनट पर जैसे ही ओ बी सी आरक्षण पर संविधान संशोधन बिल पास हुआ और सभापति ने जनरल इंश्योरेंस बिल सदन में पेश करने की बात कही, तभी सबसे पहले टी एम सी के डेरेक ओब्रायन के इशारे पर डोला सेन गले में रस्सी जैसे कपड़े को डालकर वेल में पहुंच गई और नारे लगाने लगी। डोला सेन को आगे बढ़ता देख मार्शल्स ने चेयरमैन के आसन को घेर लिया। अचानक सदन का माहौल बदल गया, नारेबाजी और हंगामा शुरू हो गया। शाम छह बजकर बाईस मिनट पर डोला सेन ने पहले leader of the house Piyush Goyal को धक्का दिया। उसके बाद उन्होंने संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी का रास्ता रोकने की कोशिश की। शाम छह बजकर छब्बीस मिनट पर कांग्रेस के नासिर हुसैन, शिवसेना के सांसद प्रियंका चतुर्वेदी और तृणमूल कांग्रेस की अर्पिता घोष ने चेयर की तरफ पेपर फाड़कर फेंके। अब तक विरोधी दलों के कम से कम दो दर्जन सांसद वेल में पहुंच चुके थे। मार्शल्स ने भी रिपोर्टर्स की टेबल को घेर लिया। इनमें लेडी मार्शल्स भी थी, इसलिए विरोधी दलों के नेताओं ने अपनी महिला सांसदों को आगे कर दिया। छत्तीसगढ़ से कांग्रेस की सांसद फूलो देवी नेताम और छाया वर्मा टेबल के सामने खड़ी लेडी मार्शल्स को हटाने की कोशिश करने लगी, जिससे कि पुरुष सांसदों के वेल तक पहुंचने का रास्ता क्लियर किया जा सके।
फूलो देवी नेताम और छाया वर्मा ने पहले लेडी मार्शल से हाथापाई की, फिर उसे पकड़कर बाहर की तरफ खींचने लगी। फूलो देवी नेताम ने मार्शल की गर्दन पकड़ रखी थी, अपने सिर से उसके चेहरे पर हमला करने की कोशिश भी की। यह सब सदन की कार्यवाही के बीच हो रहा था। जब बाद में फूलो देवी और छाया वर्मा से इस बारे में पूछा गया तो दोनों सांसदों ने इसका ठीकरा मार्शल और सरकार के सिर पर फोड़ने की कोशिश की।
धक्का दुमी दोनों तरफ से हुई है। उसके बाद एक महिला सांसद को इतने जम से धक्का देना, और वो एक दो महिला मार्शल के काम की बात नहीं है, पुरुष मार्शल थे, उन लोग धक्का दिए हैं, जिसके चलते हम गिर गए। हाथ में चोट आई है, बाजुओं में चोट आई है, पसली पे चोट आई है, कमर पे चोट आई है।
भारत के इतिहास में भारत के इतिहास में कभी ऐसा दृश्य आप लोगों ने नहीं देखा होगा कि सदन में इतने सारे मार्शल रखने की क्या आवश्यकता है। जितने सांसद नहीं उससे दुगना मार्शल वहां पर वेल पे जाके खड़े हैं। हम लोग क्या करें? देखिए, मोदी जी पूरे भारत के लोगों को डरा के, धमका के, चमका के रखना चाहते हैं। कांग्रेस पार्टी डरने वाली नहीं है उन लोगों।
कांग्रेस सांसद छाया वर्मा और फूलो नेताम ने जिन महिला मार्शल्स के साथ हाथापाई की, उनका नाम अक्षिता भट्ट है। अक्षिता भट्ट Rajya Sabha के सिक्योरिटी असिस्टेंट हैं। विपक्षी सांसदों के हंगामे में अक्षिता भट्ट को कई जगह खरोंचें आई हैं, गले में चोट के निशान हैं और शरीर पर कई जगह सूजन है। हमारे पास इसके सबूत के तौर पर उनकी मेडिकल रिपोर्ट है। इस पर पार्लियामेंट हाउस के सी जी एच एस के सी एम ओ के साइन हैं। रिपोर्ट में महिला सिक्योरिटी अफसर के कंधे और कमर के एक्सरे की बात लिखी है। रिपोर्ट में यह भी लिखा है कि उन्हें काफी चोट आई है। अक्षिता ने अपनी शिकायत में कहा कि सांसद छाया वर्मा और फूलो देवी नेताम ने उन्हें बाहें पकड़कर खींचा और उनके साथ मार पिटाई की, लेकिन उन्होंने सब्र किया। इस वजह से अक्षिता को कई जगह चोटें आई हैं। सदन की कार्यवाही छह बजकर दस मिनट पर स्थगित कर दी गई। पंद्रह मिनट बाद बैठक फिर शुरू हुई तो भी हालात जस के तस थे। कांग्रेस सांसद रिपुन वोरा चेयर की तरफ चढ़ने की कोशिश करते दिखाई दिए। इसके सात आठ मिनट बाद टी एम सी सांसद डेरेक ओब्रायन ये सारा हंगामा रिकॉर्ड कर रहे थे। ये वीडियो सामने आया तो लोग सक पका गए। डेरेक ओब्रायन अब तक सदन के अंदर के दूसरे वीडियो लीक कर रहे थे, लेकिन इस वीडियो पर वो चुप्पी साध गए। कांग्रेस तो वीडियो पर ही सवाल उठाने लगी।
हम तो आई विटनेस हैं, देखे हैं और पूरे Rajya Sabha के मेंबर देखे हैं और आपके फुटेज को आप क्या क्या कर सकते हैं सबको मालूम है। तो इसीलिए हम ये चाहते हैं कि वहां फोर्स आई कैसी, कि इतना नॉर्मल मार्शल्स तो वहां नहीं थे और इतने महिला भी नहीं थी।
Rajya Sabha में आमतौर पर चौदह मार्शल्स तैनात रहते हैं, लेकिन जब विपक्षी सांसदों ने हंगामा शुरू किया तो एहतियातन बयालीस मार्शल्स को सदन में तैनात किया गया। विपक्ष का आरोप है कि मार्शल्स के वेश में बाहर के लोगों को सदन में बुलाया गया, लेकिन हमारे पास उन सभी मार्शल्स की लिस्ट है जो उस वक्त सदन में मौजूद थे। आपको इनके नाम बताते हैं। Rajiv Sharma special director, Sunil Shauqeen, D K Gautam, Surinder Singh, Neeraj Tiwari, Niladri Sarkar, S K Pandey, P K Gautam, J G Kukna, Sanjay Kumar Tiwari, Ajay Kumar, G S Guleria, P K Yadav, J C Joshi, V S Chauhan, Devendra Kumar, Amol Deshpande, A K Barnwal, Amit Sharma, Yashpal, Sanjeev Rawat, Suman Kumar, P Rathi, Aryendra Singh Tomar, Rohit Sandil, Vikas Vardhraj, Rakesh Negi, Vishal Singh, Dheeraj Saroha, Ravindra Barnwal, Pradeep Yadav, Lakshmi Bansal, Beena Rawat, Sonia Singh, Shipra Rani, Sohita, J L Fehenk, Shweta Sharma, Akshita Bhatt, Anita, Anjali Bhadola, Bharti. Rajya Sabha के सिक्योरिटी असिस्टेंट राकेश नेगी के मुताबिक सी पी एम के सांसद ई करीम और शिवसेना सांसद अनिल देसाई ने सुरक्षा घेरा तोड़ने की कोशिश की। इस दौरान करीम ने राकेश नेगी के गर्दन पकड़कर उन्हें घसीटा। इन तस्वीरों, मार्शल के नाम और उनकी मेडिकल रिपोर्ट विपक्ष के दावों की पोल खोलती है, इसलिए अब सरकार सख्त एक्शन के संकेत दे रही है।
We had gone today, all of us have met the Honorable Chairman and the Deputy Chairman and made an earnest appeal, which I had also placed before the chair in the House yesterday, that the strongest action should be taken on this deplorable misconduct and physical manhandling and assault on the parliamentary staff, parliamentary security.
सदन के अंदर क्या हुआ वो बाहर दिए बयानों से नहीं, इन तस्वीरों से साफ हो जाता है। अब उम्मीद यही है कि Rajya Sabha के भीतर हुई शर्मनाक घटना की निष्पक्ष जांच करके दोषियों पर ऐसी कार्रवाई हो जो सबके लिए मिसाल बने।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए India T V YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।